Hey guys, subscribe and press the bell icon to never miss the video from the easy food recipes. Hello friends, आज हम बनाएंगे चीजी खानवी, तो आईए देखे, चीजी खानवी बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए? 200 ग्राम बेशन लिया है, एक ग्लास हमने बटर मिल्क लिये है, हाफ टीस्पून अड्रक मीची की पेस्ट लिये है, हाफ टीस्पून हल्डी, स्वादनुसा नमक और हाफ टीस्पून जीरा, ये सारी चीजों से हम खानवी बनाएंगे, और खानवी में टरका लगाने के लिए, डो टेबल स्पून ओईल, एक टेबल स्पून सरसो के डाने, एक टेबल स्पून वाइट टील, डो टेबल स्पून जीतना ग्रिटेट किया हुआ, फ्रेश कोकोनट लिया है, पाँच्छे कडी पटा, और डो ग्रीन चीली को हमने बड़े पीसिस में कात लिया है, बारिक कटा हुआ हरा धनिया, इन डोनों चीजों से हम खानवी को गार्नेश करेंगे, और ये हमने अमूल चीज ली है, और उसके उपर स्पिरिंकल करने के लिए चाट मसाला लिया है, अब सबसे पहले हम खानवी के लिए गोल्टे यार करेंगे, तो एक बटन लेंगे और उसमें बेशन एट करेंगे, और उसके साथ हम हरे मीर्च वाली पेश, जीरा, वन एन हाफ टीस्पून नमक और, आफ टीस्पून जितनी हल्डी एट कर लेंगे, और एक ग्लास बटर मिल्क और एक ग्लास जितना नॉर्मल पानी एट करके, खानवी के लिए गोल्ट तैयार कर लेंगे, और उसे हम एक कडाई में ग्या शॉन करेंगे और कुख होने के लिए रख देंगे, खानवी के गोल में हमें स्पून से टलेटक चलाते रहना है, ग्यास की फ्लेम मीडियाम रखेंगे और खानवी के लिए पेश्ट तैयार करेंगे, गोल में हमें एक जिसे टलेटक स्पून को चलाते रहना है, नहीं तो लम्स आ जाता है तो इस तरह से हम खांडवी के लिए पेश्ट टैयार करेंगे यह देखिए खांडवी के लिए पेश्ट रेडी हो चुकी है तो अब हम ग्यास की फ्लेम आफ करेंगे और खांडवी की पेश्ट को कीचन के प्लेटफॉर्म के उपर चारो और एक जैसी फैला के लिएर बनाएंगे खांडवी की पेश्ट को हम गरम गरम ही टुरंट ही उसे फैला कर इसकी लिएर बनाएंगे नहीं तो यह जम जाती है आप चाहे तो इसे ठाली के उपर भी एसे फैला के लेयर बना सकते है फेश्ट को स्पून से फैला कर चारो और एक जैसा पटला लेयर बनाएंगे ये डी स्पेस्यल बच्चों के लिए है बच्चों को चीज वाली सारी डी से बहुत ही पसंद आती है खांडवी के उपर चीज ग्रेट करेंगे फिर उसके रॉल करेंगे तो ये हुई चीजी खांडवी चीजी खांडवी खाने में बहुत ही यमी लगती है और बच्चों को भी ये बहुत ही पसंद आएगी तो आप भी एक बार जरूर से ट्राइ किजिएगा झाले से टा बढ़रेमす पहरे सांसर पूरर से आप सब्सक्तास को पाले कि अएनाए बचाइगा दर एक ले एक बाल वेकी कि किन का बाक्वाइगास kावें साज़ सक्कली स Rouge लिए चाले कि ये नंँ भूल वो च्ड़िक एक बालेगे डाले मैं से लुअ़ Peanut सानवी की पेश्ट को चारो और फैला के हमने एक जैसा लेयर बना लिया है और अब हम इसे कट करेंगे में पोल झाले घुचर है झाले अरना Pray लेँ़ है झाले अरे जाले है यक झाले slich झाल झाल और उसके उपर हम चीज को चारो और एक जैसा ग्रेटेट करके फैलाएंगे यह हमने अमुल चीज यूज की है आप चाहे तो कोई भी चीज यूज कर सकते हैं झाल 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 त्याल झाल तो कर लिया है अब उसके उपर हम चात मसाला स्प्रेंगल करेके अब हम खानरी के रोल बनाएंगे तारी खानरी के हम रोल बना के पहले एक साइट पर रखड़ेंगे बाद में हम इसे कट करेंगे यह देखिए खानरी के सारे रोल बना कर हमने रेडी कर लिए है अब इसे बड़े बड़े पीसीस में काट कर एक बाउल में रखेंगे ये देखिए चीजी खानवी बनकर रेडी हो चुकी है अब हम इसके उपर तड़का लगाएंगे तो तड़का लगाने के लिए सबसे पहले ग्यास ओन करेंगे और तड़का पेन को ग्यास पर रखेंगे और उसमें हम डो टेबर स्पुन जितना ओईल एट करेंगे खानवी को हम फ्रेश कोकनट और हरे डणिये से गार्णिस करेंगे तड़का पेन में ओईल गर्म हो चुका है तो अब हम इसमें सर्सो के डाने और वाइट टील एट करेंगे और हरीनी चेट करके खानवी के लिए टड़का रेड़ी करेंगे तड़का रेड़ी हो चुका है तो अब हम इसे खानवी पे चार पे लोग में पैलाके डालेंगे यह दीकिए चीजी हम्हीं निशो Bengal करने के लिए रेड़ी हो चुकी है तो आप भी इस तरह से चीजी खानवी बनाईए ये वो होठी इजी रेसिपी है एक बार जड़ू से ट्राइ कीजिए और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो आप मेरी चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना न भूले